हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल KAVINDRA BHAIYA पर। तो दोस्तों, आज हम लोग कक्षा छः, सात और आठ का hamara paryavaran पढ़ेंगे। ये जो किताब है ये कक्षा छः, सात और आठ के विद्यार्थी के लिए एक ही है। तो आज हम लोग पाठ तीन पढ़ेंगे। हमारे पाठ का नाम है अपशिष्ट एवं उसका निस्तारण। तो चलिए दोस्तों, इससे कुछ अभ्यास प्रश्न देखते हैं। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। इसमें क नंबर प्रश्न है, अपशिष्ट किसे कहते हैं? तो इसका उत्तर हो जाएगा, मनुष्य एवं अन्य जीवों के दैनिक क्रियाकलापों के फलस्वरूप निकलने वाले अनुपयोगी पदार्थ अपशिष्ट पदार्थ कहलाते हैं। अगला प्रश्न है ख नंबर, ठोस, द्रव और गैसीय अपशिष्ट में अंतर बताते हुए इसके दो दो उदाहरण लिखिए। तो हम लोग पहले इसका अंतर भी देखेंगे और फिर उसके बाद उसका दो दो उदाहरण भी देखेंगे। चलिए देखते हैं। इसका उत्तर है, ठोस अवस्था में पाए जाने वाले अपशिष्ट पदार्थ ठोस अपशिष्ट कहलाते हैं। तरल रूप में पाए जाने वाले अपशिष्ट पदार्थ द्रव अपशिष्ट कहलाते हैं। गैस या धुआं के रूप में पाए जाने वाले अपशिष्ट पदार्थ गैसीय अपशिष्ट कहलाते हैं। चलिए अब इन तीनों का दो दो उदाहरण देखते हैं। फल सब्जियों के छिलके, प्लास्टिक के टुकड़े आदि ठोस अपशिष्ट हैं। नालियों और सीवर का गंदा पानी, चमड़ा शोधन तथा अन्य उद्योगों से निकलने वाला गंदा और विषैला जल द्रव अपशिष्ट के उदाहरण हैं। वाहनों से निकलने वाला धुआं, कारखानों की चिमनियों से निकलने वाला धुआं गैसीय अपशिष्ट का उदाहरण है। चलिए दोस्तों, अब अगला प्रश्न देखते हैं। घ नंबर, गैसीय अपशिष्ट पदार्थ के स्रोत क्या हैं? तो इसका उत्तर हो जाएगा, गैसीय अपशिष्ट पदार्थ के स्रोत हैं लकड़ी, कोयला, कारखाने, परिवहन के साधन, मरे हुए जीव जंतु, अंगीठी, सिगरेट, बीड़ी आदि। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। घ नंबर, अपशिष्ट संग्रह के दुष्प्रभावों को उदाहरण सहित समझाइए। तो इसका उत्तर हो जाएगा, अपशिष्ट संग्रह पर्यावरण के लिए अत्यंत हानिकारक है। ये मनुष्य के स्वास्थ्य पर बुरा प्रभाव डालता है। दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी में भोपाल गैस त्रासदी में यूनियन कार्बाइड पेस्टिसाइड फैक्ट्री से मेथिल आइसोसाइनाइड गैस से रिसाव के कारण हजारों लोगों की मृत्यु हुई और लाखों लोग इसके कारण कैंसर, सांस फूलना, सिर दर्द, अंगों की सुन्न होना जैसी अनेक बीमारियों से ग्रसित हो गए। इस घटना के बाद फैक्ट्री से कचरे के रूप में घातक रसायन निकले, जिनसे आसपास की मिट्टी और जल को प्रभावित किया। इन अपशिष्ट का दुष्प्रभाव आज भी वहाँ की पीढ़ियों में देखा जा सकता है। अगला प्रश्न देखते हैं ग नंबर, सोकपिट बनाने की विधि लिखिए। तो इसका उत्तर हो जाएगा, सोकपिट बनाने के लिए जमीन से एक पाँच से छः फीट गहरा चौकोर गड्ढा खोदा जाता है। इस गड्ढे की तली पर ईंट तथा पत्थर के टुकड़े डालकर उनको बालू की परत से ढक दिया जाता है। इसके बाद इसे नाली द्वारा पानी बहने के स्थान से जोड़ दिया जाता है तथा ऊपर से ढक दिया जाता है। इस प्रकार सोकपिट बनाकर बनकर तैयार हो जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं, चार नंबर प्रश्न है, ई कचरा से आप क्या समझते हैं, उदाहरण सहित लिखिए। तो इसका उत्तर हो जाएगा, ई कचरा से तात्पर्य है इलेक्ट्रॉनिक कचरा जो ऑफिस एवं घरों से निकलता है। इसके अंतर्गत खराब computer, mobile phone, CD, battery व अन्य इलेक्ट्रॉनिक उपकरण जैसे TV, washing machine, refrigerator, AC आदि आते हैं। अगला प्रश्न है छह नंबर, कारखानों से निकलने वाले जल को नदियों में बहने से पहले क्या उपाय करने चाहिए? तो इसका उत्तर हो जाएगा, कारखानों से निकलने जल को उचित उपचार कर, करने के बाद ही नदियों में बहाना चाहिए, जिससे कि नदियों का जल दूषित ना हो। अगला है ज नंबर प्रश्न, प्रत्येक घर में शौचालय होना क्यों आवश्यक है? तो इसका उत्तर हो जाएगा, मल मूत्र के उचित निस्तारण तथा गंदगी से बचने के लिए प्रत्येक घर में शौचालय होना आवश्यक है। अगला प्रश्न देखते हैं दो नंबर, सही कथन के सामने सही और गलत के सामने गलत का चिन्ह लगाइए। इसमें क नंबर प्रश्न है, उद्योगों से विभिन्न प्रकार के अपशिष्ट पदार्थ निकलते हैं, यह सही है। ख नंबर है प्रश्न, अपशिष्ट पदार्थों से हमारा पर्यावरण दूषित होता है, यह भी सही है। ग नंबर है, अपशिष्ट पदार्थ ठोस, द्रव और गैस के रूप में होते हैं, यह भी सही है। घ नंबर है, घरेलू कूड़े कचरे का निस्तारण आज प्रदूषण की समस्या नहीं है, यह गलत है। और ङ नंबर है, प्लास्टिक एवं पॉलीथीन आसानी से सड़ती है, यह गलत है क्योंकि प्लास्टिक जो है और जो पॉलीथीन है वो आसानी से नहीं सड़ती है। अगला प्रश्न है तीन नंबर, सही मिलान कीजिए, यानी कि जो ये क है उसको ख से मिलाना है। क में जितने प्रश्न दिए गए हैं ख के सभी उत्तरों से हम लोग मिलाएंगे। चलिए मिलान करते हैं। बायोगैस, इसको हम लोग मिला देंगे जैविक अपशिष्ट में। कंपोस्ट खाद, इसको हम लोग मिला देंगे फलों सब्जियों के छिलके, सूखी पत्तियां। गैसीय अपशिष्ट, इसको हम लोग मिला देंगे धुआं में। जल निकास तंत्र में बांधा, इसको हम लोग मिला देंगे पॉलीथीन। अब अगला है अपशिष्टों से पुनः उपयोगी सामान बनाना, इसको हम लोग मिला देंगे पुनः चक्रण। तो दोस्तों आपको हमारा यह वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।